हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं company law. Company law का लेक्चर नंबर आज का अठारह है, अठारहवां लेक्चर है। सत्रह लेक्चर पहले अपलोड कर दिए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं उनको। शुरू के जो कुछ लेक्चर्स थे ना, उसके अंदर मैंने क्या सारे कंपनी एक्ट दो हज़ार तेरह के जो सारे सेक्शंस हैं ना उनको बता दिया था लेक्चर नंबर टू के अंदर। तो अब कुछ बच्चों को लग रहा है कि सर आप सारे सेक्शंस क्यों नहीं करवा रहे हैं, आप बीच में कुछ सेक्शंस छोड़ क्यों रहे हैं। तो बेटा ऐसा है, BCom एंड bba के अंदर आपके वो सारे सेक्शंस एप्लीकेबल नहीं हैं, ठीक है। तो सारे सेक्शंस करने से कोई मतलब नहीं है, हमको पूरा कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह नहीं करना है, हमको जो हमारे सिलेबस के अंदर हैं, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, केवल उनको करने हैं। ओके, तो इसीलिए आज जो मैं आपके लिए नेक्स्ट टॉपिक लेके आया हूँ, अभी तक हमने जो करा वो तो ठीक है, आज जो हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं वो कर रहे हैं हम डायरेक्टर्स को, ठीक है। director के ऊपर कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के सेक्शन नंबर एक सौ उनचास से लगाकर दो सौ पाँच तक एप्लीकेबल होते हैं। देखो, हर यूनिवर्सिटी के अंदर company law सब्जेक्ट जरूर होगा, अधिकतर BCom सेकेंड ईयर के अंदर ये होता है या semester थर्ड के अंदर होता है, किसी के semester फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ या फाइनल ईयर में भी हो सकता है, अलग अलग यूनिवर्सिटी में, लेकिन company law सब्जेक्ट जरूर होता है। तो आपको उसका सिलेबस डाउनलोड करना है और सिलेबस में जो जो टॉपिक लिखे हुए हैं आपको केवल वो करने हैं, आपको पूरा company law नहीं करना है, ओके, क्योंकि सारे सेक्शंस आपके लिए एप्लीकेबल नहीं होते हैं। ओके, तो डायरेक्टर्स जो है वो सेक्शन नंबर एक सौ उनचास से लगाकर दो सौ पाँच तक जो भी सेक्शंस है वो director से रिलेटेड है। अधिकतर यूनिवर्सिटीज़ के अंदर director नाम का टॉपिक होता है company law के अंदर। यहाँ पर कुछ सेक्शंस को मैंने इस तरीके से डिवाइड किया गया है। सेक्शन नंबर एक सौ उनचास से लगाकर एक सौ बहत्तर तक जो director है उससे रिलेटेड जो सेक्शन है वो है appointment and qualification of director, कि भाई director का अपॉइंटमेंट क्या है, उसका क्वालिफिकेशन क्या है, वो चीज़ है। सेक्शन नंबर एक सौ तिहत्तर से लगाकर एक सौ पचानवे जो है उसमें मीटिंग ऑफ बोर्ड, यानी कि जिसको बी ओ डी बोलते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जो मीटिंग होती है, बी ओ डी की जो बी एम होती है, बी ओ डी की बी एम मतलब बोर्ड ऑफ director की बोर्ड मीटिंग, तो जो बी एम होगी, बोर्ड मीटिंग होगी, वो क्या है और उस डायरेक्टर्स की पावर क्या है। सेक्शन नंबर फिर एक सौ छियानवे से दो सौ पाँच तक है, वो है director का अपॉइंटमेंट कैसे होना है, उसका रेमुनरेशन क्या है, मैनेजरियल पर्सन जो होते हैं उनका रेमुनरेशन क्या है। कॉर्पोरेट अकाउंटिंग के अंदर जो अभी मैंने थोड़े टाइम पहले लेक्चर अपलोड किया था उसमें मैनेजरियल रेमुनरेशन कैसे कैलकुलेट किया जाता है वो बताया था, ठीक है, यहाँ पर भी बताएंगे आपको वो सेम। ओके, लेकिन हम स्टार्टिंग करेंगे सेक्शन नंबर एक सौ उनचास से और <clears throat> धीरे धीरे हम आगे बढ़ते रहेंगे और इसमें जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जो थ्योरी है आपसे याद नहीं होती आपको, उसको इस तरीके से प्रेजेंट करूंगा कि आपको वो चीज़ें समझ में आ जाएंगी। और इसके साथ में आपको ये नोट्स भी प्रोवाइड करा दूंगा, आप टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर देना। देखो, types of director की बात करते हैं। अब director क्या होता है? director आपको पता है हर company के अंदर director होते हैं, जैसे मैनेजिंग director है ना, C F O, C E O, managerial level के जो पर्सन्स होते हैं ना, तो वो डायरेक्टर्स, तो हिंदी में इसको निर्देशक बोलते हैं। तो डायरेक्टर्स जो है सेक्शन नंबर एक सौ उनचास के उसके अंदर टाइप्स दे रखे हैं कि एक company जो होती है उसमें कितने तरीके के, कितने टाइप्स के director होते हैं। तो मोटा मोटी दो तरीके के होते हैं। एक को बोला जाता है ई डी, शॉर्ट फॉर्म में उसको बोलते हैं ई डी। ई डी का मतलब होता है एग्जीक्यूटिव director. ई डी मतलब क्या होता है? एग्जीक्यूटिव director, ठीक है। और एक होता है एन ई डी, शॉर्ट में एन ई डी बोलते हैं, लेकिन आप पूरा लिखना इसको नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स। जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स होते हैं ना, हाँ, ये company के जैसे एम डी हो गया यानी कि मैनेजिंग director हो गया, डब्ल्यू टी डी मतलब लिख दो आप होल टाइम director. डब्ल्यू टी डी का मतलब क्या होता है? होल टाइम director. तो मैनेजिंग director हो गया या होल टाइम director हो गया, ये एग्जीक्यूटिव director होते हैं, ये ई डी होते हैं, ठीक है। और ये जो है ना company के director प्लस एम्प्लॉइज होते हैं, ये company के director भी होते हैं प्लस एम्प्लॉइज, दोनों का रोल अदा करते हैं, ठीक है। company मतलब इनके कंट्रोल में ज़्यादा होती है। फिर आता है N E D, non executive directors. जो एन ई डी होते हैं ये दो तरीके के होते हैं, ये ऑर्डिनरी डायरेक्टर्स होते हैं, नॉर्मल डायरेक्टर्स होते हैं, ऑर्डिनरी डायरेक्टर्स। तो ये जो एन ई डी होते हैं ये दो तरीके के होता है। एक तो होता है नॉन इंडिपेंडेंट director, ऐसा director जो इंडिपेंडेंट नहीं है, नॉन इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र नहीं है। और एक होते हैं independent director. तो चाहे नॉन इंडिपेंडेंट हो चाहे independent director हो, ये दोनों के दोनों एन ई डी के अंदर आते हैं, ओके। और ई डी के अंदर जो आते हैं वो आते हैं whole time director, managing director, ये सब ई डी के अंदर आते हैं, ओके, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पर मामला नंबर ऑफ डायरेक्टर्स। भैया जो director हैं उनके कितने नंबर्स किसी भी company के अंदर कितने डायरेक्टर्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि नंबर से पहले company कितने टाइप्स की होती है। तो मोटा मोटी company दो टाइप की होती है, हमने पढ़ा। एक होती है हमारी प्राइवेट company, होती है पब्लिक company. लेकिन कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के अंदर एक और न्यू company इंट्रोड्यूस की गई, जिसे तो माना तो प्राइवेट company गया, लेकिन प्राइवेट company में भी दो हो गई। एक हो गई ओ पी सी। ओ पी सी का मतलब होता है one person company, one person company, ठीक है। और एक ये वन पर्सन company होती है ना, ये भी प्राइवेट ही होती है। तो ये प्राइवेट दो तरह की हो गई, एक वन पर्सन company और एक हो गई private company, other private company, ठीक है। तो प्राइवेट दो हो गई, एक प्राइवेट तो होती थी पहले और एक वन पर्सन company भी आ गई, और एक आती है यहाँ पर पब्लिक company, ठीक। अब यहाँ पर डायरेक्टर्स की नंबर्स की बात कर रहे हैं ना कि किस company में कितने मिनिमम और मैक्सिमम director होने चाहिए। यहाँ पर शेयर होल्डर्स की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, मेंबर्स की बात नहीं चल रही है, डायरेक्टर्स की बात चल रही है। तो मिनिमम director की बात करें तो one person company, private company और पब्लिक company, ऐसे लिख दिया, अभी आपको याद हो जाएगा। वन पर्सन company में मिनिमम director एक होना चाहिए, एक director तो होना ही चाहिए, वन पर्सन company एक director होना चाहिए और एक शेयर होल्डर भी होना चाहिए इसके अंदर, ठीक है, तो मिनिमम। और प्राइवेट company में कम से कम कितने director होने चाहिए आपके, दो director होने चाहिए प्राइवेट company के अंदर कम से कम, ठीक है। मैं पेन चेंज कर लेता हूँ, हाँ। फिर आती है हमारी पब्लिक company. पब्लिक company में मिनिमम director होने चाहिए तीन, तो यहाँ पर वन टू थ्री, ओ पी सी में एक director कम से कम, प्राइवेट में दो और पब्लिक में तीन कम से कम director. मैक्सिमम director कितने हो सकते हैं, तो चाहे ओ पी सी हो, चाहे प्राइवेट हो, चाहे पब्लिक company हो, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह director ही हो सकते हैं, पंद्रह से ज़्यादा director नहीं हो सकते। ओके, तो ये नंबर आप बिल्कुल याद रखना, बिल्कुल ईजी है, मिनिमम वन टू थ्री और मैक्सिमम पंद्रह पंद्रह पंद्रह। ओके जी, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा है वो है three new type of directors. तीन नए तरीके के director जो है वो इंट्रोड्यूस किए गए कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के अंदर, ठीक है। तो ये जो तीन तरह के नए director है उसमें एक आता है woman director, ये भी कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में न्यू director के तौर पर इंट्रोड्यूस किया गया। अब हर company में एक woman director होना ज़रूरी है, एक resident director का होना भी ज़रूरी है और एक independent director का भी होना ज़रूरी है। अभी हम आगे समझते हैं कि women director, resident director और independent director कौन कौन होते हैं और किस company में इनकी संख्या कितनी होनी चाहिए कम से कम। ओके, तो सबसे फर्स्ट आ जाते हैं हम वुमेन director पे। तो वुमेन director जो है उससे रिलेटेड मैंने यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस बनाए हैं। इन तीनों क्वेश्चंस, चार क्वेश्चंस हैं, इनके आंसर देते आपको वुमेन director समझ में आ जाएगा। सबसे फर्स्ट आता है which company are required to have women director. कौन सी company में वुमेन director का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है या कौन सी company ये रिक्वायर करती है कि भाई वुमेन director होनी चाहिए। तो तीन तरह की company, एवरी लिस्टेड company, ऐसी company जो लिस्टेड है, लिस्टेड पता है कौन सी company होती है, ऐसी पब्लिक company जो शेयर मार्केट के अंदर लिस्टेड है, यानी कि जिसके शेयर्स को शेयर मार्केट के अंदर, स्टॉक मार्केट के अंदर खरीदा और बेचा जा सकता हो, उसको लिस्टेड company बोलते हैं। और ऐसी company जिसके शेयर्स को शेयर मार्केट के अंदर खरीदा और बेचा नहीं जा सकता, वो अनलिस्टेड company होती है। तो ऐसी listed company, every listed company, जो भी शेयर मार्केट में लिस्टेड company है उनको एक वुमेन director को अपॉइंट करना पड़ेगा। सेकंड नंबर, जो अनलिस्टेड है, शेयर मार्केट के अंदर अनलिस्टेड है, पब्लिक है लेकिन अनलिस्टेड है, तो ऐसी company जिनकी P U S C, last lecture में बताया था, पेड अप शेयर कैपिटल या तो सौ करोड़ हो या उससे ज्यादा हो, तो ऐसी पब्लिक company जो अनलिस्टेड है और उसकी पेड अप शेयर कैपिटल या तो सौ करोड़ है या उससे ज़्यादा है, तो उसको एक वुमेन director अपॉइंट करना पड़ेगा। या एवरी अनलिस्टेड पब्लिक company, ऐसी हर अनलिस्टेड पब्लिक company जिनका टर्नओवर, टर्नओवर मतलब हो गया आपका सेल्स, तीन सौ करोड़ है, उसके इक्वल है, इक्वल टू तीन सौ करोड़ और मोर देन, तो पेड अप शेयर कैपिटल सौ करोड़ है उससे ज़्यादा है, टर्नओवर तीन सौ करोड़ या उससे ज़्यादा है, तो ऐसी अनलिस्टेड पब्लिक company को एक वुमेन director को अपॉइंट करना पड़ेगा। इसके अलावा जितनी भी लिस्टेड कंपनीज है उनको वुमेन director को अपॉइंट करना पड़ेगा। Okay, how many W D, W D मतलब वुमेन director, कितने वुमेन director अपॉइंट करने पड़ेंगे? एटलीस्ट वन, कम से कम एक director अपॉइंट करना जरूरी है। By what time women director should be brought on the board, कब अपॉइंट करना होता है? तो जैसे ही company का इनकॉर्पोरेशन होता है ना, उस इनकॉर्पोरेशन से छह महीने, सिक्स मंथ के अंदर अंदर, जैसे आज company का इनकॉर्पोरेशन हो गया, समामेलन हो गया, रजिस्ट्रेशन हो गया, company का बर्थ हो गया, सर्टिफिकेट मिल गया, तो छह महीने के अंदर अंदर आपको वुमेन director को अपॉइंट करना पड़ेगा। How will the casual vacancy in the position of women director be filled? अगर कोई वुमेन director छोड़ के चली जाए या उसकी एक्सपायर हो जाए, उसका टेन्योर एक्सपायर हो जाए, तो उस वैकेंसी को, जो कैजुअल वैकेंसी एकदम से वैकेंसी आ जाती है, टेन्योर तो एक्सपायर नहीं, एकदम से कैजुअल वैकेंसी हो जाती है। कैजुअल का मतलब आकस्मिक, एकदम से अगर कोई वुमेन director छोड़ के चली जाती है किसी भी वजह से, तो उस वैकेंट जो पद है उसको कैसे भरा जाएगा, कब भरा जाएगा? तो board shall fill within three month from the date of vacancy. जिस दिन वैकेंसी हुई उसके तीन महीने के अंदर अंदर नई वुमेन director को अपॉइंट करना पड़ेगा। ओके, तो ये हो गया वुमेन director. ठीक है जी, आगे देखो, नेक्स्ट आता है हमारा resident director. Resident director क्या है? जैसे नाम से पता चलता है, जो रेजिडेंट होना चाहिए इंडिया का। अब इंडिया में रेजिडेंट होना चाहिए, ऐसे किसी पर्सन को director बना देना। तो section one forty nine clause three of the Companies Act two thousand thirteen has been provided for the residence of a director in India, जिसको बोलते हैं resident director इन इंडिया, जो इंडिया में ही जिसका रेजिडेंस हो। अब किसको बोलेंगे कि उसका इंडिया में रेजिडेंस हो? Every company shall have at least one director who stay in India. एक director ऐसा होना चाहिए जो कम से कम भारत में रहे, उसको resident director बोलेंगे। कितने टाइम के लिए उसका, एक पूरे साल में कितने टाइम के लिए उसको भारत में रहना जरूरी है? तो total period of not less than one eighty two days in the previous calendar year. पिछले कैलेंडर ईयर के अंदर, कैलेंडर ईयर मतलब जनवरी से दिसंबर तक, वो एक सौ बयासी दिन इंडिया में रहा हो, कम से कम एक सौ बयासी डेज कम से कम भारत में रहा हो, इंडिया में रहा हो, उसको ऐसे director को resident director बोलते हैं। और ऐसा resident director होना कंपनीज के अंदर जरूरी होता है। एक ओके, नेक्स्ट आता है independent director. Independent director कौन होते हैं, independent director किसको बोला जाता है, इसका मीनिंग क्या है, इसका डेफिनेशन क्या है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, वो हम नेक्स्ट lecture में पढ़ेंगे। लेकिन independent director कितने होने चाहिए, किसको अपॉइंट करने होते हैं, वो थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। देखो, कोई लिस्टेड company हो, कैसी company हो, लिस्टेड। लिस्टेड मतलब तो आप समझ गए ना, जो शेयर मार्केट के अंदर जिसके शेयर्स को खरीदा और बेचा जा सकता है, वो लिस्टेड company होती है। तो जो लिस्टेड company होती है उनको अपने टोटल बी ओ डी का, टोटल बी ओ डी मतलब बोर्ड ऑफ director जो है टोटल, उसका वन थर्ड जो है वो क्या होने चाहिए, independent director होने चाहिए। जैसे किसी company में पंद्रह director है अपॉइंट, तो उसका वन थर्ड करो कितना हो गया, फाइव। तो फाइव कैसे होने चाहिए, independent director होने चाहिए। ओके, हाँ जी, ऐसे। और अगर अनलिस्टेड company है, कोई अनलिस्टेड company हो तो उसके अंदर कम से कम दो independent director होने चाहिए, एटलीस्ट टू। तो लिस्टेड company के अंदर तो जो भी बी ओ डी है आपका उसका वन थर्ड करना है। पंद्रह है अगर B O D board of director तो वन थर्ड आ गया पांच, दस है तो उसका वन थर्ड कर दो। लेकिन जो अनलिस्टेड company है उसमें कम से कम दो director होने जरूरी है, एटलीस्ट टू, कम से कम मिनिमम। बट सभी अनलिस्टेड पब्लिक company के लिए नहीं, वो पब्लिक company जिनकी पेड अप शेयर, वो पब्लिक अनलिस्टेड company जिनकी पेड अप शेयर कैपिटल दस करोड़ से ज़्यादा हो या उसके बराबर हो, वो अनलिस्टेड company और जिसका टर्नओवर सौ करोड़ या से ज़्यादा हो, या वो अनलिस्टेड company जिसका आउटस्टैंडिंग लोन, डिपो डिबेंचर्स और डिपॉजिट्स पचास करोड़ या उससे ज़्यादा हो। तो पेड अप शेयर कैपिटल दस करोड़ या उससे ज़्यादा हो, उसका जो टर्नओवर है सौ करोड़ या उससे ज़्यादा हो, और लोन वगैरह जो है आउटस्टैंडिंग पचास करोड़ या उससे ज़्यादा हो, अगर ऐसी कोई अनलिस्टेड company है तो उसे कम से कम दो independent director जो है उसको अपॉइंट करने पड़ेंगे, एटलीस्ट टू। ओके, तो ये थी कुछ डायरेक्टर्स से रिलेटेड lecture के अंदर इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट lecture के अंदर हम इस independent director को ही आगे कंटिन्यू करेंगे। फिर हम director का रेमुनेशन, उसका टेन्योर, उसका अपॉइंटमेंट वगैरह क्या होता है, क्वालिफिकेशंस क्या होता है वगैरह सब करेंगे कंटिन्यू। आपका सपोर्ट चाहिए, सपोर्ट करने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा इस lecture को शेयर कर सकते हैं ताकि BCom और बीबीए स्टूडेंट्स को भी फालतू रट्टे नहीं मारने पड़े, उनको भी एक अच्छा कंटेंट अवेलेबल हो, उनको भी एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिले जिस पे वो रट्टे मार के फालतू के इधर उधर पॉइंट्स याद करके आ, जो है पासिंग मार्क्स नहीं लाए, अच्छी मार्क्स लेके आए, अच्छे से स्टडी करें और अच्छा नॉलेज भी लें। तो वो प्लेटफॉर्म हम प्रोवाइड कराने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें आपका सपोर्ट ये चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट्स तक पहुंचे, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताएं कुछ कमी है तो अच्छा लगा है तो भी करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.